हेलो एवरीवन, नमस्कार, एक बार फिर से हाजिर हूँ आप सबके लिए एक हेल्पफुल video लेकर। सो फ्रेंड्स, aaj ke is video में मैं आपको बताने वाली हूँ कि pregnancy में कब से कोशिश करें, कब से किन बातों पर ध्यान रखें कि stretch marks पड़े ही ना। तो aaj ke is video में मैं आपको ऐसा मैजिकल उपाय बताने वाली हूँ जिसका यूज आप टाइम पर कर लेते हैं तो आपको ना तो stretch marks पड़ेंगे। बस आपको जानना ये जरूरी है, आपको stretch marks से बचने के लिए कब से कोशिश करनी स्टार्ट कर देनी चाहिए, कब से उपाय हैं जो वो ट्राई करने चाहिए। क्योंकि क्या होता है, जब महिला की बॉडी पर stretch marks पड़ जाते हैं तो पूरी ब्यूटी ही खराब हो जाती है। तो ऐसा क्या किया जाए जिससे stretch marks ना पड़े, आज मैं आपको कुल मिला के यही इस video में बताने वाली हूँ। तो फ्रेंड्स, video आप सबके लिए हेल्पफुल है। आप भी चाहते हैं कि आपकी खूबसूरत बॉडी में एक भी stretch marks ना आए, तो video को स्टार्ट करने से पहले आप सबसे मेरी रिक्वेस्ट है, चैनल को जरूर Subscribe करें, पास में जो घंटी है उसको भी दबाएं। चलिए आज का video स्टार्ट करते हैं। तो फ्रेंड्स, pregnancy में क्या होता है कि हार्मोन्स की वजह से आपकी स्किन और स्किन के अंदर जो टिश्यूज होते हैं वो सॉफ्ट पड़ने लगते हैं, जिस वजह से आपकी स्किन अच्छे तरीके से स्ट्रेच हो सके, स्किन आपकी अच्छे तरीके से फैल सके। और जब हमारी स्किन स्ट्रेच होती है तो स्ट्रेच होने की वजह से हमारी स्किन में इचिंग होना स्टार्ट हो जाती है और इचिंग होने की वजह से आप जोर जोर से नाखूनों से खुजली करने लगते हैं और stretch marks पड़ जाते हैं। तो अब पॉइंट यहीं पे है कि इससे बचने के लिए हमें कब से ध्यान देना जरूरी है कि हमारी बॉडी पर stretch marks पड़े ही ना। अब फ्रेंड्स, ये भी जरूरी नहीं है कि सभी प्रेग्नेंट लेडी को stretch marks आए, किसी को आते हैं, किसी को नहीं आते हैं। फ्रेंड्स, सबसे पहले जानते हैं stretch marks पड़ने के कुछ सिम्टम होते हैं, जैसे कि आपको बाजुओं में खुजली होगी, ब्रेस्ट पर खुजली होगी, पेट पे खुजली होगी, कमर पे खुजली होगी, थाइस में खुजली होगी। तो जहां जहां आपको खुजली हो रही है ना, तो समझो वहां पे stretch marks पड़ने ही है, क्योंकि जब खुजली होगी तो आप खुजली करेंगे, जब खुजली करेंगे तो नाखूनों के निशान फिर पड़ जाते हैं, तो वही stretch marks होते हैं। तो इसका उपाय है, आपको यूज करना है कोल्ड प्रेस्ड कोकोनट ऑयल। कोई अदर कोकोनट ऑयल आपको नहीं लेना है जो मार्केट में मिलता है, आपको कोल्ड प्रेस्ड कोकोनट ऑयल ही यूज करना है, तभी आप stretch mark से बच पाएंगे। कोकोनट ऑयल जो होता है कोल्ड प्रेस्ड वाला, वो हमारी स्किन के लिए वरदान होता है, हमारी स्किन को अंदर से हाइड्रेट करता है, नरिश करता है। साथ में कोल्ड प्रेस्ड कोकोनट ऑयल में एंटी बैक्टीरियल और एंटी फंगल प्रॉपर्टीज भी पाई जाती हैं, जो कि स्किन इन्फेक्शन, स्किन इरिटेशन से आपको प्रोटेक्ट करते हैं। इसलिए pregnancy में आप ज्यादा महंगी cream के पीछे मत भागिए कि जो आपको stretch mark से बचा पाए, उसकी कोई गारंटी नहीं है। ठीक है, आप महंगी महंगी cream में लाकर रख लीजिए कि ये मुझे stretch mark से प्रोटेक्ट करेगी, इससे मुझे stretch marks नहीं पड़ेंगे, तो ये छोड़ दीजिए। आपको केवल कोल्ड प्रेस्ड कोकोनट ऑयल ही यूज करना है। ज़्यादा महंगा नहीं है, आपके बजट में आ जाएगा। आप चाहती हैं कि इसका आपको 100% रिजल्ट मिले, stretch marks आए ना कहीं पे आपकी बॉडी में, तो आप क्या करें, कोल्ड प्रेस्ड कोकोनट ऑयल में एक विटामिन ई का कैप्सूल मिलाकर अपने सारे बॉडी पार्ट्स एरिया पर लगाएं जहां पर आपको खुजली हो रही है। ठीक है, तो ये आपको मैजिकल इफेक्ट देंगे। आपकी इचिंग सही होगी और जब इचिंग सही होगी तो, तो आपको stretch marks भी नहीं पड़ेंगे। अब आप सोच रहे होंगे कि ये तो बताया नहीं कि कब से स्टार्ट करना है। तो फ्रेंड, जैसे ही आपकी pregnancy का फोर मंथ स्टार्ट हो जाता है, मतलब सेकंड ट्राइमेस्टर स्टार्ट हो जाता है, आपको तुरंत ये उपाय करना शुरू कर देना है। आपको नहाने के बाद, सोने से पहले और दोपहर में भी एक दो बार आपको अपनी पूरी बॉडी पर जहां जहां खुजली की दिक्कत है वहां पर कोल्ड प्रेस कोकोनट ऑयल में वन विटामिन ई कैप्सूल मिलाकर आप पूरे दिन भर के लिए एक बार बना के रख सकते हैं। ऐसा अगर आपने चौथे महीने से करना स्टार्ट कर दिया तो आपको stretch marks बिल्कुल नहीं आएंगे। ठीक है फ्रेंड्स, तो मिलते हैं आप सबसे अब अगले video में। I hope ये video आपके लिए काफी ज्यादा हेल्पफुल रहा होगा। तो इस video को लाइक करना बिल्कुल ना भूलें, चैनल को Subscribe करना ना भूलें। Bye bye, thank you.